हेलो फ्रेंड्स, मैं Harish Sharma building Sanchalan चैनल से एक बार फिर आपके साथ। फ्रेंड्स, अब तक हमने टेक्निकल वीडियो काफ़ी सारी बनाई हुई हैं, लेकिन टेक्निकल में भी बिल्डिंग मैन्युफैक्चरिंग चाहे जिस कंपनी की बात करें आप, उसमें एक चीज़ मस्ट होती है First aid kit. आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि First aid kit में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए और First aid kit कैसी बनी हुई होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें हम बात करेंगे। First aid kit में मिनिमम क्या रिक्वायरमेंट है, वो कहाँ से उसका रूल आता है और किस किसके अंतर्गत ये सब डिफाइन किया जाता है। फ्रेंड्स, आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मेरी वीडियो में बने रहिए अंत तक, जिससे आपको आज First aid kit के बारे में पता चल जाएगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि First aid kit में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए और कितनी क्वांटिटी में होनी चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा मैंने यहाँ लिखा हुआ है First aid kit रूल, सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं। First aid kit यानी ये कंप्लाइंस है एक। मैंने यहाँ लिखा हुआ है एक A N S I Z तीन सौ आठ पॉइंट एक, दो हज़ार नौ, चौदह और पंद्रह, ये क्या है? उसके नीचे मैंने लिखा हुआ I S E A. Friends, ये A N S I Z तीन सौ आठ पॉइंट एक, अगर मैं इसकी बात करूं ए एन एस आई की, तो ये होता है अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट, यानी जितने भी स्टैंडर्ड बनते हैं वो अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट है, जो जेड तीन सौ आठ पॉइंट एक ये उसका नंबर है रूल का, और ये दो हज़ार नौ, नौ में बनाया गया, चौदह में इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया और पंद्रह में और मॉडिफाई किया, जिसके अंतर्गत ये डिफाइन किया गया है कि हमारी First aid kit कैसी होनी चाहिए, उसमें क्या-क्या कंटेंट्स होने चाहिए, कौन सी मेडिसिन हम उसमें रख सकते हैं, कौन सी हम नहीं रख सकते हैं, वो हम बात करेंगे आगे वीडियो में। फ्रेंड, दूसरा मैंने लिखा हुआ I S E A भी बोलते हैं इसको, यानी इंटरनेशनल सेफ्टी इक्विपमेंट एसोसिएशन, ठीक है, international safety equipment association Z तीन सौ आठ पॉइंट एक, जो अभी पंद्रह के अकॉर्डिंग चलता है, दो हज़ार पंद्रह। फ्रेंड्स, अब हम इसमें बात करते हैं, ये कंप्लायंस के अकॉर्डिंग आता है, यानी फर्स्ट कंप्लायंस इसी के अकॉर्डिंग मानी जाती है, ये रूल है एक, या एक ये एसोसिएशन बनी हुई है जिसके अंतर्गत ये सब चीज़ें आती हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बात करता हूँ जो हमारी First aid kit होती है, First aid kit किस कलर की होनी चाहिए। First aid kit का अगर मैं कलर की बात करूं तो जो इसमें डिफाइन किया गया है वो ऑरेंज कलर की होनी चाहिए फ्रेंड्स, और वो विजिबल होनी चाहिए अंदर कि उसमें क्या-क्या इक्विपमेंट दिखा हुआ है। आप इसको ट्रांसपेरेंट ना कह करके विजिबल कह सकते हैं, जिसमें अंदर आसानी से हमें ये दिख जाए कि क्या-क्या मेडिसिन रखी हुई हैं, मेडिसिन उसके अंदर हैं या नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरी मैं बात करता हूँ डिजाइन और किस तरीके से ये डिजाइन होनी चाहिए। फ्रेंड्स, ये डिजाइन करते समय दो तीन चीज़ों का मेजरली ध्यान में रखा जाता है मेजर रूप से। जैसे ये इस तरीके से डिज़ाइन होनी चाहिए कि ये मोबाइल भी हो, यानी कहीं ले जानी हो तो ईजीली हम इसको कैरी कर सकें और ले जा सकें। दूसरा, अब ये डिज़ाइन करते समय ये ध्यान में रखा जाता है कि उसको वॉल माउंटेड हो, यानी वॉल जब उसको जहाँ कहीं भी हमने एक स्थान बनाया हुआ है, जैसे नॉर्मली कंपनी के मेन गेट पर First aid kit मिलेगी या प्लांट में मिलेगी या कंट्रोल रूम में मिलेगी, तो जहाँ कहीं भी इसको लगाना है उस पर वॉल पे उसका पूरा लोगो लगा रहना चाहिए और डिफाइन रहना चाहिए कि यहाँ First aid kit है, जो दूर से पता चल जाए। दूसरा, जो वॉल पे हैंग करने का प्रॉपर प्रोसीजर है इसका, तो ये किट को हैंग नहीं किया जाता है कभी भी। इसको आपने देखा होगा, जैसे हम टीवी चलाते हैं, टीवी के डिश एंटीना को लगाने के लिए प्लेट लगाते हैं, उस तरीके से प्लेट लगी हुई होनी चाहिए और उस पर किट को रखा हुआ होना चाहिए प्रॉपर, जिससे जब कभी भी हमें उसको कहीं ले जाना हो तो ईजिली हम उसको उठा के वहाँ से ले जाएँ और ला करके फिर वापस रख दें। तो डिजाइन करते समय इन चीज़ों का हमें खास ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, तीसरा चौथी बात करते हैं हम किट मटेरियल। किट किस मटेरियल की होती है? फ्रेंड्स, इस, इस रूल के अकॉर्डिंग ये kit high grade ABS plastic की होती है। एबीएस प्लास्टिक की खासियत यह है कि फ्रेंड्स उसको वो हीट रेजिस्टेंट होती है, यानी उसमें बाहर का टेम्परेचर अंदर नॉर्मली नहीं जाता है, और डस्ट प्रूफ होती है और ट्रांसपेरेंट हल्की सी होती है, या आप उसको किसी तरह का कलर जैसे ऑरेंज कलर का देना है तो ऑरेंज कलर हम उसको दे सकते हैं। तीसरी बात इसकी खास यह है कि कोई भी केमिकल इसमें रिएक्शन नहीं करता, ये केमिकल रेजिस्टिव होती है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करता हूँ कवर सील। इस कवर की सील का भी इसमें डिफाइन किया गया है कि जो उसका कवर होगा वो कवर न्यूप्रोन रबर से सील होना चाहिए, यानी एयर टाइट होना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि अंदर से बाहर और बाहर से अंदर डस्ट भी ना आ जा सके, इस तरीके से वो सील होनी चाहिए। तीसरी चीज़ इसमें एक चीज़ और ध्यान रखी जाती है इसी में कि उसका कवर अलग हो जाना चाहिए और नीचे का बेस अलग हो जाना चाहिए, जिससे हम उसको सैनिटाइज भी ईजिली कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करता हूँ मेंटेनेंस फ्री, यानी ये मेंटेनेंस फ्री होनी चाहिए। उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई हिंज लगे हुए हैं या बार बार हमें उसे पेंट करने की ज़रूरत पड़ रही है, इस तरीके की नहीं होनी चाहिए। वो बिल्कुल रेडीमेड होनी चाहिए, जिससे हमें आसाम से उसका कवर खोला और सैनिटाइज किया और बाकी वापस हमने फिर वहीं पे रख दिया, यानी उसमें मेंटेनेंस की कोई आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। ईजी टू हैंडल, कहीं भी ले जाने के लिए ईजी होनी चाहिए और आराम से उसको उठा करके ले जाया जा सके। एट कंटेंट्स लिस्ट, यानी जितनी भी दवाइयाँ, जितनी भी मेडिसिन या जो कुछ भी उसके अंदर है उसका एक लिस्ट हमारे पास होनी चाहिए और वो लिस्ट उस पर लगी हो कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और अंदर रखी हो या उस पर ऊपर लगी हुई हो। अगर आपकी किट थोड़ी बड़ी है तो उस पर ऊपर भी चिपका सकते हैं, और अगर उस पर चिपका नहीं सकते तो वो उसके अंदर रखी हुई हो, जिससे हमें ढक्कन खोलने के बाद पता चल जाए कि इसके अंदर क्या-क्या आइटम है और किस-किस चीज़ में यूज होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस ये तो बात रही कि किट जो हम बनाएं वो किस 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 आइटम की होनी चाहिए, किस मटेरियल की होनी चाहिए, किस रूल के चाहिए। अब हम बात करते हैं कि First aid kit में क्या-क्या आइटम्स उसके अंदर होने चाहिए, कौन सी मेडिसिन होनी चाहिए और कौन सी मेडिसिन नहीं होनी चाहिए। फ्रेंड्स आइए मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने यहाँ लिखा हुआ है आइटम्स या कंटेंट्स। ठीक है, सबसे पहले First aid kit गाइड, एक, यानी उस फर्स्ट एड जो हमने बनाया हुआ है बॉक्स, उस First aid box में First aid kit गाइड रखी हुई होनी चाहिए, जो नियर अबाउट पचास से चौवन पेपर्स की होती है, fifty to fifty four pages की होती है, जिसका, जिसमें सारा कुछ लिखा रहता है कि जो भी वो उसमें दवाइयाँ हैं वो उसमें लिखी रहती हैं और प्रोसीजर लिखे रहते हैं किस दवाई को कब लेना है, कौन सी कहाँ अप्लाई करनी है, उसमें सारा कुछ डिस्क्रिप्शन दिया होता है। सेकंड, एक सीजर्स। सीजर्स मीन्स फ्रेंड्स उसमें कैंची होनी चाहिए जो पट्टी काटने के या उसके काम छोटी वाली कैंची एक होनी चाहिए। थर्ड मैं बात करता हूँ स्नेक बाइट लेंसेट, एक नंबर। फ्रेंड्स ये स्नेक बाइट लेंसेट क्या होता है? फ्रेंड्स आप मैं बताऊँ, इन स्नेक बाइट लेंसेट मीन्स आप ये देखिए ऐसा पेन, तो इस पेन में जो ये आप ब्लैक मार्कर देख रहे हो जिसमें हम लिखते हैं, जो पॉइंट है इसका, ये पॉइंट की जगह उसमें चाकू टाइप का होता है, तिकोना बना हुआ। मीन्स जहां भी कभी जब कोई सांप काट ले और काट के उसमें जो चीरा लगाना है तो वो नॉर्मल ब्लेड से नहीं लगाया जाता है, उसी से लगाया जाता है, उसी को कहते हैं हम snake bite lancet. Lancet means चाकू। चौथी चीज़ है friends, wound cleaning antiseptic wipes. Means यदि कहीं रैसेज है, कोई छिल गया है, कट गया है या कोई घाव हो गया है तो उसको साफ करने के लिए वाइप्स आती हैं जो एंटी वाउंड क्लिनिक एंटीसेप्टिक रहती हैं, यानी उसमें उससे साफ करने के बाद उसमें कोई डस्ट या एलर्जी होने का खतरा नहीं रहता, एंटीसेप्टिक होती है फ्रेंड्स। पांचवी चीज़ है टिंचर पोविडोन वाइप्स, दस नंबर होनी चाहिए फ्रेंड्स। छठा है कॉटन वूल। कॉटन वूल आप जानते हो, वो गॉज कॉटन वूल पट्टी बांधने से पहले कॉटन वूल लगानी पड़ती है या कुछ भी साफ करने के लिए कॉटन वूल से साफ किया जाता है, वाउंड को भी काम आती है। सातवां नंबर है फ्रेंड्स एडहेसिव प्लास्टर स्मॉल, ये एक नंबर उसमें होना चाहिए। नेक्स्ट एडहेसिव प्लास्टर स्मॉल किस काम में आता है फ्रेंड्स? जब हम कोई पट्टी बांधते हैं या हमें कुछ लग, छोटी चोट लगी है तो उसमें एडहेसिव प्लास्टर यानी पट्टी को बांधने के लिए उसमें एडहेसिव प्लास्टर होता है जो उस पर चिपका दिया जाता है किसी भी चीज़ को रोकने के लिए, एक तरह से पट्टी बांधने का ही काम आता है। फ्रेंड्स स्मॉल, मीडियम और लार्ज तीनों तरह के स्टरलाइज्ड ड्रेसिंग तीन ईच, यानी तीन एक, स्मॉल भी तीन होने चाहिए, मीडियम भी तीन होने चाहिए और लार्ज भी तीन होने चाहिए। आई पोर्ट्स एक, आई पोर्ट्स फ्रेंड्स आंख को धोने के लिए काम आता है, तो आई पोर्ट्स भी उसमें एक होना चाहिए। दस नंबर की बात करते हैं रोलर बैंडेज लार्ज दो, दो मीटर एक, रोलर बैंडेज लार्ज दो मीटर के होनी चाहिए और एक उसमें होनी चाहिए। ग्यारह नंबर बात करते हैं ट्रायंगुलर बैंडेज एक। अब ये ट्रायंगुलर बैंडेज क्या होती है फ्रेंड्स? ट्रायंगुलर बैंडेज वो होती है जब हमारा हाथ टूट जाता है, कुछ हो जाता है, तो उसको लटकाने के जो काम आती है, इस तरीके से गले में बांध देते हैं पट्टी और इसको लटका देते हैं, वो ट्रायंगुलर बैंडेज होती है। बारह ट्वेल्व नंबर है फ्रेंड्स बर्न ऑइंटमेंट, यानी इंडस्ट्री में या कहीं भी जलने का खतरा ज़्यादा रहता है तो अगर कहीं बर्न हो जाता है तो बर्न ऑइंटमेंट उसमें रखा जाता है। थर्टीन है C P R mask zero one. Friends ये सी पी आर मास्क क्या है? जब कभी भी किसी को कार्डियक अरेस्ट या हार्ट अटैक आप बोल सकते हो वो आता है तो उस कंडीशन में जब हम कृत्रिम सांस उसको देते हैं तो कृत्रिम सांस देने के लिए सी पी आर मास्क की आवश्यकता पड़ती है, उसी के अकॉर्डिंग उसी से दिया जाता है, इसलिए उसमें एक सी पी आर मास्क होना चाहिए। नेक्स्ट फिर फोर्टीन नंबर है इंस्टेंट कोल्ड पैक। जैसे फ्रेंड्स किसी को हैमर लग जाता है या कोई चोट लग जाती है, गुम चोट लग जाती है, और उसमें बम्प निकल आता है तो उस चीज़ को हम सिकाई करते हैं बर्फ़ से। तो एकदम हमें सडनली बर्फ़ नहीं मिलेगा तो उसमें क्या है, ये इंस्टेंट कोल्ड पैक रखा होता है और इंस्टेंट कोल्ड पैक ये एक वन टाइम यूज वाला होता है, तो इसको ये बहुत ज़्यादा चिल्ड होता है, एक तरह से बर्फ़ जैसा यूज करते हैं और इसको हम उस पर लगा करके सिकाई कर देते हैं। फ्रेंड्स 15 नंबर है एडहेसिव बैंडेज, यानी एडहेसिव बैंडेज आप जानते हो बांधने के लिए जो पट्टी हमें ऊपर से बांधने की आती है, ये पेपर टाइप की भी आती है, कई तरीके की आती हैं। फ्रेंड्स उसके बाद सैनिटाइजर ग्लव्स, सैनिटाइजर आप जैसे जानते हो कोविड नाइन्टीन में सैनिटाइजर जो नहीं जानता था वो भी जान गया है सैनिटाइजर का क्या प्रयोग है और कहाँ कहाँ यूज होता है, तो सैनिटाइजर मस्ट है। और ग्लव्स, हैंड ग्लव्स, जो मेडिकल हैंड ग्लव्स आते हैं, सर्जिकल ग्लव्स, वो भी होने चाहिए जितनी एज रिक्वायरमेंट। फ्रेंड्स 15 नंबर के बाद मैंने 16 नंबर यहाँ लिखा हुआ है मसल्स रिलैक्सेंट ऑइंटमेंट, मतलब जैसे हमारा कोई मसल्स में कोई झटका लग गया, खिंचाव आ गया, तो मसल्स रिलैक्सेंट के लिए ऑइंटमेंट जैसे मूव, वोलनी एक्सेट्रा आप उसमें रख सकते हो एक नंबर में। 17 नंबर है गेज गोज पैड 5 सेंटीमीटर दो, ये चोट पर पट्टी बांधने के काम आते हैं फ्रेंड्स। गोज पैड साढ़े सात सेंटीमीटर, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का एक होना चाहिए। वाउंड अप्लाई ऑइंटमेंट, यानी कोई भी घाव पर अप्लाई करने वाला ऑइंटमेंट भी आप उसमें रख सकते हैं, जैसे बीटाडीन या सूमैक या जो भी आप रख सकते हैं उसमें। 20 number sterilised eye pad in sealed packet with elastic dressing roll, दो नंबर। फ्रेंड्स कुल मिला के ये 20 से 21 आइटम होते हैं जो उसके अंदर होते हैं, लेकिन आपने इसमें एक खास चीज़ देखी होगी कि इसके अंदर एक भी टेबलेट या एक भी इंजेक्शन नहीं है। तो फ्रेंड्स ए एन एस I और I S E के अंतर्गत आप कोई भी टेबलेट और कोई भी इंजेक्शन विदाउट किसी डॉक्टर के, यानी जो एम बी बी एस डॉक्टर है, जो अच्छे डॉक्टर हैं, उनके प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं ले सकते। यानी First aid kit में हमें कोई भी टेबलेट और कोई भी इंजेक्शन रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर ऐसी कोई इमरजेंसी आती है तो आप तुरंत उसको हॉस्पिटल ले जाएं या बाहर जो भी डॉक्टर हो उसके कंसल्ट करने के बाद भी कोई मेडिसिन खाने के लिए उसको दें, क्योंकि हमें नहीं पता होता कि किसको किस चीज़ से एलर्जी है। कुछ लोग सल्फर से ऐसे, कुछ लोग हैं कि सल्फर से उसे उन्हें एलर्जी होती है, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें फास्फोरस से एलर्जी होती है। और नॉर्मली जितनी भी मेडिसिन होती हैं जो पेन रिलीफ होती हैं होती हैं, उनमें सल्फर और सल्फर या फास्फोरस ज़रूर डला हुआ होता है और उस कंडीशन में वो उसको हानि कर सकती हैं। इसलिए कोई भी मेडिकल, कोई भी टेबलेट्स या इंजेक्शंस नहीं रखे जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अच्छा, सेकंड थिंग फ्रेंड्स, जहाँ कहीं भी जिस इंडस्ट्री में या जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं या बड़े कारपोरेट ऑफिस हैं, जैसे सिनर्जी है, कंसंट्रिक्स है, या बहुत बहुत बड़ी जैसे हीरो होंडा है, मारुति है, इन सब में क्या है जहाँ पे तीन हज़ार या साढ़े तीन हज़ार एम्प्लॉय से ज़्यादा काम करते हैं, तो वहाँ पे क्या है First aid kit के साथ साथ एक प्रॉपर नर्स की रिक्वायरमेंट हो जाती है जो वेल ट्रेंड हो प्राथमिक उपचार देने में, यानी First aid kit का उपचार करने में अच्छे से जानती हो, तो राउंड द क्लॉक यानी ट्वेंटी फोर आवर यानी तीनों शिफ्टों में एक एक, एक एक नर्स चाहिए होती है जो ट्रीटमेंट देने के लिए प्रॉपर वहाँ पे हर समय रेडी रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर के भी अपने पास रख सकते हैं, जहाँ कहीं भी आप मान लो किसी कंपनी में या कहीं भी काम कर रहे हैं और वहाँ आपको First aid kit बनाने के लिए बोल दिया जाए उसमें क्या आइटम होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, तो आप इसके अंतर्गत उसको ये आइटम रख सकते हैं। अगर आपको कोई बोलता है कि इसमें नहीं एंट्राकोनाल रख लो, कोई टेबलेट्स रख लो, तो आप उसको बता सकते हैं कि इस रूल के अकॉर्डिंग हम कोई भी टेबलेट या कोई भी इंजेक्शन उसके अंदर नहीं रख सकते। Thank you friends.